Hello everyone, this is Kalyani and you watching Zee Beauty. Friends, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ कि आप अपने open pores को बहुत ही जल्दी श्रिंक कैसे कर सकते हैं। मतलब कि फ्रेंड्स, कुछ लोगों के फेस में ऐसा होता है कि उनके पोर्स काफ़ी ओपन हो जाते हैं, मतलब कि उनके पोर्स बहुत बड़े बड़े हो जाते हैं, जिसके कारण उनके फेस पर बहुत ज़्यादा गड्ढे गड्ढे दिखने लगते हैं, वो बहुत भद्दे होते हैं। सो फ्रेंड्स, इस प्रॉब्लम को मैं ट्रीट करूंगी आज कुछ नेचुरल इंग्रेडिएंट्स के साथ, जिसके आप अगर रेगुलर यूज करते हो तो मैं तो हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि आपके फेस पर जो पोर्स ओपन हो गए हैं या फिर आपके फेस पर बहुत ही ज़्यादा गड्ढे हैं, उसे ये बहुत ही जल्दी रिड्यूस करेगा। सो फ्रेंड्स, मैं आपको ये बता देती हूँ कि open pores होते कैसे हैं। सबसे पहले तो हमारी जो फेस है, हमारा जो स्किन है, वो धूप, धूल, मिट्टी, पॉल्यूशन की कांटेक्ट में आती रहती है, जिससे कि हमारा फेस पहले ही डल हो जाता है। अगर आप यूवी रेज से हमारी स्किन कांटेक्ट में आती है तो उससे हमारी स्किन डल होती है। उसके बाद भी स्किन तो पहले से ही नेचुरली इतनी डैमेज हो जाती है। ऊपर से हम लोग क्या करते हैं कि हमारा जो रेगुलर skincare routine होता है उसे फॉलो करते ही नहीं है, जिसके कारण कि हमारे फेस पर जो पोर्स है बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स, अगर आप अपने फेस पर बहुत ही ज़्यादा केमिकल का यूज़ करते हो, मतलब कि जो क्रीम हुआ वो उठा करके लगा लेना, अगर ये सब काम करते हो तो आपके open pores के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। बहुत ज़्यादा क्या, आपके फेस पर open pores हो ही जाते हैं। और ये open pores एक बार हो जाते हैं तो इसको रिड्यूस करना काफ़ी कठिनाई हो जाती है कि इसे कैसे रिड्यूस करें। सो फ्रेंड्स, ये जो दो स्टेप है वो आपके open pores को बहुत ही जल्दी मिनिमाइज करेगी और आपके फेस को क्लियर बनाएगी। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। पर उससे पहले फ्रेंड्स, आज आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आप तक पहुंचे। So let's get started. हमारा पहला स्टेप क्या होगा कि आप अपने फेस पर एक आइस क्यूब, आप आइस क्यूब देख सकते हो, ये नॉर्मल वाटर का आइस क्यूब है। इसे आपको रोज फाइव टू टेन मिनट अपने फेस पर मसाज करना है। उसके बाद इससे क्या होगा कि आपके जो फेस है उसका जो पोर्स है वो बहुत ही ज़्यादा सिकुड़ेगा, बहुत ही ज़्यादा श्रिंक होगा। इससे क्या होगा कि आपके जो open pores की प्रॉब्लम है वो धीरे धीरे रिड्यूस होने लगेगी। तो आपको ये वाला फॉलो करना होगा step. Five to ten minute आप नॉर्मल आइस क्यूब से अपने फेस को जेंटल रब करें। इससे आपके जो आई के नीचे पफीनेस होती है वो भी बहुत जल्दी रिड्यूस होती है। पूरे फेस पर मसाज करने के बाद आप इस वाटर को अपने फेस पर ही छोड़ दो। जब तक छोड़ना तब तक ये वाटर आपका फेस खुद ही एब्जॉर्ब न कर ले। उसके बाद सेकंड स्टेप की ओर मूव करते हैं। सेकंड स्टेप के लिए आपको क्या करना होगा, एक क्लीन बॉल में आपको, आप देख सकते हो हाफ स्पून मैंने मुल्तानी मिट्टी ऐड किया हुआ है। बस सिर्फ और सिर्फ मुल्तानी मिट्टी को then इसको नॉर्मल वाटर से मिक्स कर लेना है। इसमें कुछ भी नहीं ऐड करना है क्योंकि यही आपका सबसे बेटर इंग्रेडिएंट है जो आपके open pores को श्रिंक करेगा। तो इसे मैं नॉर्मल वाटर से अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और इसकी कंसिस्टेंसी ज़्यादा थिक नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल ये थिन कंसिस्टेंसी की होनी चाहिए क्योंकि आपके पोर्स बहुत ज़्यादा ओपन है। तो इसका जो प्रॉपर्टीज है वो आपके फेस में आने के लिए इसकी क्वांटिटी को आपको थिन ही रखना होगा, ठीक है। उसके बाद आप इसे अपने फेस पर अप्लाई कर दीजिए।
मुल्तानी मिट्टी एक नेचुरल इंग्रेडिएंट है, इसलिए आपके जो पोर्स हैं उसे बहुत ही जल्दी सिकोड़ता है, श्रिंक करता है। साथ ही साथ इसमें एंटी ऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज पाई जाती है, जिससे कि आपके डल और डैमेज स्किन बहुत ही जल्दी रिपेयर होनी शुरू हो जाती है और साथ ही साथ एक नेचुरल ग्लो प्रोवाइड करती है।
जब ये मुल्तानी मिट्टी आपके पूरे फेस पर स्प्रेड हो जाए तो आप इसे ट्वेंटी टू थर्टी मिनट अपने फेस पर ऐसे ही ड्राई होने के लिए छोड़ दीजिए। जब तक ये पूरा ना सूखे तब तक आप इसे वॉश नहीं करिएगा। Then आपके फेस पर पूरा ये जब अच्छे तरीके से सूख जाए, ड्राई हो जाए, उसके बाद आप इसे नॉर्मल वाटर से ही वॉश कर दीजिएगा। फ्रेंड्स, आप इन दोनों स्टेप को अगर रेगुलर ट्राई करते हो, मतलब आप इसको रोज करना है, तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी देती हूँ कि वन मंथ के अंदर आपके जितने भी open pores है वो इतने जल्दी ख़त्म हो जाएंगे, इतने जल्दी रिड्यूस हो जाएंगे कि आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपके फेस पर open pores भी थे।
मेरा फेस पैक अच्छे तरीके से ड्राई हो गया है। Then मैं इसे नॉर्मल वाटर से वॉश कर लूँगी।
I hope guys ये वाला वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो सबसे पहले जा करके इस होम नेचुरल इंग्रेडिएंट को अपने फेस पर ट्राई करिए, उसका रिजल्ट आप मुझे comment section में भी मेंशन कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। Thanks for watching video, till then bye bye.